मिलने को रात दिन तड़पेगा जो बात भी नहीं करता। जी हाँ मित्रों, एक ऐसा उपाय, एक ऐसा टोटका जो आपके प्यार को, आपके नाराज प्रेमी या प्रेमिका को, पति या पत्नी को, जिसके बीच भी कोई भी ऐसी परेशानी चल रही है कि आप दोनों के बीच बात बिगड़ रही है, संबंध बिगड़ रही है, मन मुटाव, द्वेष इतना बढ़ चुका है कि दोनों एक दूसरे को छोड़ देना चाहते हैं। जहां पर भी कोई एक ऐसा है जो उस प्यार को अपने वापस पाना चाहता है, कैसी भी नाराज़गी हो, छोटी बड़ी, किसी भी हद तक पहुंच चुकी हो, इस छोटे से उपाय को कर लेना मित्रों, वो व्यक्ति जिसके लिए भी आप ये उपाय कर रहे हैं रात दिन तड़पेगा आपके लिए और वापस आएगा आपके पास। बस उपाय को बताए हुए तरीके से आप एक बार कर लें। इतना शक्तिशाली उपाय है कि मात्र चार से पाँच घंटे में ही अपना असर शुरू कर देता है और सामने वाले व्यक्ति को आपके पास वापस ले आता है। मित्रों, बहुत सरल सा उपाय है, लेकिन जितना सरल है उतना ही शक्तिशाली। उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं। उपाय शुरू करने से पहले अपने हाथ मुंह पैर अच्छे से एक बार धो लें। किसी भी समय उपाय किया जा सकता है। उपाय की विधि, उपाय की क्रिया को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनें और अंत तक वीडियो को देखें व सुनें। आधा उपाय की जानकारी से आपके उपाय में परेशानी आएगी और आपका उपाय गलत होगा और उसके परिणाम आपको प्राप्त नहीं होंगे। क्या करना है आप मित्रों, इस उपाय में आपको ढाई लौंग लेनी है। ढाई लौंग से अर्थ है दो लौंग बिल्कुल साबुत होंगी, अखंडित, टूटी हुई ना हो कहीं से, साबुत लौंग। एक लौंग आप ऐसी लें जिसका आगे का जो मोटा भाग होता है उसे आप तोड़ लें, पीछे के भाग को पहले ही हटा दें और ये ढाई लौंग आप लेकर बैठ जाएं। जब लौंग लेकर बैठेंगे आप तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा पानी अपने पास रखना है, बहुत अधिक नहीं, चार से पाँच चम्मच के अनुमान पानी आप अपने पास रखें एक कटोरी में। कटोरी को आप एक तरफ रख दें कहीं भी, उसकी अभी आपको कोई आवश्यकता नहीं है। आपने ढाई लौंग ली, उसे आपने अपने सीधे हाथ पर रखा, हाथ को बंद कर लें, मुट्ठी बना लें, ऊपर से अपना उल्टा हाथ रख दें, आंखें बंद करें, उस व्यक्ति को स्मरण करें जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, उसे ठीक प्रकार से सोचें, इस प्रकार सोचें कि उसकी तस्वीर आपको दिखने लग जाए, अंदर से उसको पूरे तरीके से ध्यान करें, पूर्ण एकाग्रचित्त होकर आपने इसे करना है, पूरे कंसंट्रेशन के साथ आपने उसे सोचना है, आपका दिमाग इधर उधर नहीं भटकना चाहिए। जब आप उसे ठीक प्रकार से सोच लें, विचार लें, तब आपने क्या करना है, एक mantr का उच्चारण करना है। mantr जो आप बोलेंगे वो mantr आपने ग्यारह बार बोलना है। किस प्रकार से आपने mantr बोलना है, ओम हींग ऐं अमुक वश्यम, ओम हींग ऐं अमुक वश्यम। अमुक के स्थान पर आपने उस व्यक्ति का नाम ले लेना है। जो उसका पहला नाम है, मुख्य नाम, फर्स्ट नेम जो होता है, वो आपने लेना है। mantr को मौखिक बोलेंगे, मुंह से बाहर आना चाहिए। हल्का हल्का धीरे धीरे बोलना, तेज बोलने की कोई आवश्यकता नहीं। बस mantr को ठीक प्रकार से उच्चारित करें। उपाय को एकांत में करना है। ध्यान रहे कोई भी विघ्न डालने के लिए आसपास ना हो। किसी व्यक्ति को इस बात की बिल्कुल जानकारी नहीं होनी चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं। गुप्त रूप से ही आपने उपाय को करना है। mantr जब आप ग्यारह बार बोल लें, उसके बाद आपने क्या करना है, हाथ की मुट्ठी खोलनी है और उस स्थान से खड़े हो जाएं। जो कटोरी आपने ली है जिसमें पानी है, उसमें इन लौंगों को डाल दें। लौंग के लिए आपको खड़ा होना आवश्यक नहीं है, आप बैठे बैठे भी डाल सकते हैं। आपने कटोरी उठाई, एक स्थान पर रख दें, बहुत अधिक नहीं, ग्यारह मिनट आपने एक स्थान पर रखना है, उससे कम नहीं होना चाहिए, अधिक हो जाए कोई बात नहीं। आपने उसके बाद ये कटोरी उस स्थान से उठा लेनी है। इस कटोरी को घर से बाहर लेकर जाएं या घर की छत पर चले जाएं। अगर घर से बाहर जा रही हैं तो पाँच कदम से अधिक दूर निकलें, और अगर छत के ऊपर जा रही हैं तो आप किसी भी तरफ इसको पानी समेत गिरा दें। ये लौंगें आपने पानी समेत गिरा दी और नीचे वापस अपने घर के भीतर आ गई, बाहर गए हैं तो भी। और इसके बाद आपने ये पात्र, ये कटोरी ठीक प्रकार से धो लेनी है ताकि आप इसे दोबारा इस्तेमाल में ले सकें। ये उपाय ने तो इतना आपने कर लिया, उसके बाद आप इंतजार करें, वो सामने वाला व्यक्ति जिसके लिए आपने ये उपाय किया है खुद आपसे करेगा संपर्क और अपने रिश्ते, अपने संबंध आपसे खुद ठीक करेगा। अब दे आज्ञा मित्रों, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक ऐसे ही बहुत ही शक्तिशाली उपाय के साथ। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।